बॉलिवूट की पॉपूलर कपल वरुन धवन और नताशा दलाल अब अपनी शादी शुदा जिन्दिकी को बेहद इन्जॉय कर रहे हैं वरुन और नताशा से जुड़ी कई बड़ी खबरें सामने आ रहे हैं वैल जानकरीक लिए आपको बता दें कि बीते महीने ही 24 जनवरी के दिन वरुन और नताशा शादी के बंधन में बनने के बाद नताशा और वरुन की सोशल मीडिया पर तस्वीरें चाही होई थी शाही शादी की तस्वीरें चर्चा का विश्या बन गई और वरुन धवन और नताशा दलाल शादी के जोड़े में काफी खुपसुरत लग रहे थे ऐसे में देखा जाए तो नताशा हमेशा की तरह काफी सिंपल नजराए सोशल मीडिया पर नताशा को जम कर ट्रॉल भी किया जाने लगा वही जानकारी के आपको बता दें कि अब एक पर फिर से नताशा दलाल को ट्रॉल किया जारा है आई आपको बताते हैं आखिरकार इसके पीछे की वज़ा क्या है हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो आर चनल नेक्स्ट नाइन नियूज और मैं हूँ आपकी होस्ट फ्रांशी राठर दरसल जानकारी के आपको बता दें कि 24 जन्वरी के दिन वरुन और नताशा ने मुंबई के अलिबा की दमेंशन हाउस रिसोर्ट में साथ फेरे लिए पारंपरिक रित्रिवाजों को इस प्यारे से जोड़े ने निभाया तो वहीं शाही शादी की तस्वीरें आज भी सोशल मीडिया पर चल्चा का विश्य बनी हुई है वरुन और नताशा एक दूसरे पर भरपूर प्यार लोटाती हुए नजर आए हैं तो वरुन और नताशा की शाही शादी तस्वीरों को फैंस ने काफी पसंद किया है तो वहीं फैंस ने भरपूर प्यार दी दिया है बॉलिवूट इंडस्ट्री के सितारे वरुन और नताशा को बधाई देते हुए नसराए हैं लेकिन शादी के इतने दिनों बाद अब नताशा की एक जलक देखने को मिली है और नताशा की जलक को देखने के बाद फैंस ने उन्हें सोशल मीडिया पर ट्रॉल करना शुरू कर दिया है आई आपको बताते हैं कि आखिरकार यहां पर क्या कहते हुए नसराए हैं ट्रॉलर्स बॉलिवूट की पॉपुलर स्टार वरुन धवन ने बीते महीने 24 जनवरी की दिन अपनी लॉंग टाइम गर्फ्रेंड और फैमस फैशन डिजाइनर नताशा दलाल के साथ साथ फेरे लिए मुंबई के अलिबाग में दमेंशन हाउस रिसॉर्ट में बेहद शांदार तरीके से वरुन और नताशा की शादी किये गए शाही शादी की तस्वीरें सोशल मीडिया पर चाही रही तो वही नताशा और वरुन को भरपूर प्यार मिला अपने फ्रैंस अपनी करीबियों से और बॉलिबॉर्ड इंडस्टी की सितारों की तरफ से भी सोशल मीडिया पर बधाईयों का तानता लगा रहा वही शादी की दोरान वरुन और नताशा बेहत खुबसूरत आउटफिट में नजर आए जहां एक और वरुन धवन ओफवाइट सेरवानी में नजर आए तो वही नताशा दलाल भी ओफवाइट लहंगे में नजर आए नताशा दलाल ने अपने लहंगे को खुद ही डिजाइन किया था वही नताशा दलाल का ये लुक फैंस को काफी पसंद भी आया लेकिन दूसरी ही ओर नताशा सोशल मीडिया पर ट्रॉल भी की गई वही दूसरी ही ओर ट्रॉलर्स ये भी कहते हुए नजर आए कि नताशा दलाल का मंगल सूत्र कहां है और चूडा कहां है और इस तरह से नताशा को सोशल मीडिया पर जम कर ट्रॉल किया गया लेकिन हाल ही में नताशा को लेकर एक और बड़ी खबर सामने आई है सोशल मीडिया पर एक बार फिर से नताशा को अलोचनाव का सामना करना पड़ रहा है दरसल जानकरी के लिए आपको बता दें कि जहां एक और वरुन धवन अपने काम पर वापिस लौट चुके हैं वरुन अपनी अपकमिंग फिल्म जुग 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 की शूटिंग मे व्यस्त हैं तो वही नताशा दलाल भी अपनी काम पर ध्यान देती हुई नजरा रही है लेकिन हाल ही में नताशा की पहली जलक सामने आई है दरसल शादी के बाद नताशा की पहली जलक देखने को मिली है नताशा दलाल को घर के बाहर स्पोर्ट किया गया है तो वही दलाल पहुंची एक सैलून और उस दोरा नताशा को कार से उतरते हुए देखा गया इस दोरा नताशा नजर आई ब्लैक आउटफिट में ब्लैक स्वेटर के साथ मैचिंग पैंट पहनी हुई थी नताशा और साथ में नताशा ने ब्लैक कलर का मास्क भी चहरे पर लगाया वेल जहां एको नताशा बेहद सिंपल नजर आ रही है और नताशा काफी खूपसूरत लग रही है तो वहीं वरुन की दुलहनिया नताशा को ट्रॉल किया जा रहा है एक बार फिर से उनके चूड़ा के चलते जिहां दोस्तों जानकरिक लिए आपको बता दें कि इस दोरा नताशा दलाल हातों में वाइट चूड़ा पहनी हुई नजर आई और गले में पतली सी चैन पहनी हुई नजर आई हात और पेरों में नताशा की महंदी साफतोर पर देखने को मिली लेकिन जहां एक उर फैंस नताशा के इस लोग को काफी पसंद करते हुई नजर आए हैं चलिए आपको बताते हैं हमारी इस रिपोर्ट में वेल यहाँ पर फैंस कहते हुए नजर आए हैं लक्की गल वरुन्धवन की दुलनिया उन्हें काफी पसंद आ रही है वही यहाँ पर कुछ फैंस ने लिखा है भाबी वही साथी साथ एक फैंने लिख दिया है हीरोईन बन गई है इस तरह से सोशल मीडिया पर नताशा को भरबूर प्यार देते हुए नजर आए हैं हार्ट इमोजी शेयर करते हुए नजर आए हैं एक फैन ने लिखा है सो क्यूट नताशा मैम और हार्ट इमोजी भी शेयर किया है। लेकिन इस भी इस ट्रॉलर्स ने नताशा दलाल को देखकर अपने गुस्से को चाहिर कर दिया है। गुस्से वाले इमोजी शेयर किये हैं। यहां पर स्वाती लिखती हैं। वाइट बेंगल्स कौन डालता है। वहीं यहां पर कुछ फैन ने लिख दिया है बेकार। जी हां इस तरह से सोशल मीडिया पर नताशा दलाल को ट्रॉल किया जा रहा है। वैल जानकारी कले आपको बता दें कि यहां पर एक फैन ने पूछा है अभी भी एक्ट्रस बन गई क्या। भगवान जी इंडिया को बच जा लो। इस तरह से नताशा को ट्रॉल कर रहे हैं और नताशा के बारे में ये तमाम ऐसी बाते कहते हुए नजरा रहे हैं। वहीं यहां पर एक फैन ने लिख दिया है वाइट कोन पहनता है बैंगल्स। वहीं यहां एक और यूजर ने लिखा है सी इस सो अफसेट्स बिद वाइट देट इविन हर चूड़ा आर वाइट। यहां यहां पर फैन्स इस तरह से नताशा दलाल के चूड़ा को लेकर कॉमेंट करते हुए नजरा रहे हैं। यहां आमना लिखती हैं और इस तरह से सोशल मीडिया पर नताशा को लेकर यूजर ने अपनी अपनी प्रतेकरियाएं दी हैं। वैल जानकरिक लिए आपको बता दें कि बीते लंबे समय से नताशा और वरुन एक दूसरे को डेट कर रहे थे और फाइनली यह प्यारा सा कपल एक दूसरे का हो चुका है और अपनी शादी शुदर जिन्देगी को बहतरेन तरीके से बिताते हुए नजर आ रहे हैं। सो फ्रेंड्स आपने देखा हमारी इस रिपोर्ट में कि किस तरह से वरुन धवन की दूलनिया नताशा दलाल को एक बार फिर से ट्रॉलिंग का सामना करना पड़ रहा है। सामना करती हुए नजर आएं तो वही नताशा दलाल को उस दोरान भी चूड़ा पहनने के चलते और साथ ही साथ मंगल सूत्र के लिए भी ट्रॉल किया गया। लेकिन एक बार फिर से नताशा को जम कर ट्रॉल किया जा रहा है। सोशल मीडिया पर फैंस लगातार अपनी अपनी प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं तो वही ट्रॉलर्स लगातार नताशा को बुरा भला कहते हुए भी नजर आ रहे हैं। फिलहाल देखाजाए तो वरुन और नताशा एक दूसरे के साथ अपनी शादी शुदा जिंदकी को पिता रहे हैं। तो वही सोशल मीडिया पर दोनों की शाही शादी की तस्वीरे अब भी चाहिए हैं। हमारे इस खास प्रोग्रेम में इतना ही तब कर के लिए आप देखते रहें नेक्स्ट नाइट न्यूज और हमारे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना पूलें।